हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Math Magic में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कक्षा 9 वृत्त प्रश्नावली 10C हल करने वाले हैं। पिछली वीडियो में स्टूडेंट्स प्रश्न नंबर 22 तक हम लोग पूरा कंप्लीट कर चुके थे। स्टूडेंट्स, अगर पीछे की वीडियो आप नहीं देखे हुए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से पीछे की वीडियो देख सकते हैं। और स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे नए हैं और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सभी चीजें लगातार आपको चैप्टर वाइज मिल रही हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। प्रश्न नंबर 23 है, ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है जिसके विकर्ण एक बिंदु ई पर प्रतिच्छेद करते हैं। यदि कोण डी बी सी बराबर 70 अंश और कोण बी ए सी बराबर 30 अंश हो तो कोण बी सी डी ज्ञात कीजिए। पुनः यदि ए बी बराबर बी सी हो तो कोण ई सी डी ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे चित्र को समझते हैं स्टूडेंट्स। आपसे क्या बोला हुआ है कि ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है और यहाँ पे ए सी और बी डी उसके विकर्ण हैं जो कि बिंदु ई पर एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं, एक दूसरे को कट करते हैं। आपसे बोला हुआ है कि डी डी बी सी का मान 70 अंश है, यहाँ पे हमने दिखाया। फिर बी ए सी का मान 30 अंश है, ठीक है। और आपको यह भी दिया हुआ है कि जो ए बी और बी सी बराबर हैं और आपको निकालना है बी सी डी का मान और ई सी डी का मान आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे कैसे ज्ञात करेंगे स्टूडेंट्स। यहाँ पे लिखेंगे दिया है, ठीक है, दिया है। देखिए क्या दिया हुआ है, हमें दो कोण ज्ञात हैं, कोण डी बी सी ज्ञात है तो आप लिखेंगे कोण डी बी सी बराबर 70 अंश, ठीक है। फिर आपको क्या दिया हुआ है, कोण बी ए सी दिया हुआ है तो यहां पे लिखेंगे कोण बी ए सी बराबर 30 अंश, ठीक है। अब देखिए चित्र में देखिए, अब यहां से कोण बी डी सी और कोण बी ए सी यह दोनों आपस में बराबर होंगे क्योंकि एक ही वृत्तखंड के कोण हैं। तो यहां से क्या लिख सकते हैं, कोण बी डी सी बराबर कोण बी ए सी। यहाँ पे रीजन में आप क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, एक ही वृत्तखंड के कोण, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, यहां से अब हम क्या लिख सकते हैं, कोण बी डी सी बराबर, यहाँ पे देखिए बी ए सी का मान क्या है, 30 अंश है, तो यहाँ बी ए सी के स्थान पे हम क्या रख देंगे, 30 अंश रख देंगे। यानी कोण बी डी सी का मान आपका क्या हो गया, 30 अंश हो गया। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब हम लोग बात करेंगे त्रिभुज बी सी डी में, ठीक है। तो यहां पे लिखेंगे त्रिभुज बी सी डी में। अब देखिए जब त्रिभुज बी सी डी में, बी सी डी में बात करेंगे तो त्रिभुज के तीनों कोणों का जो योग होता है वह क्या होता है, 180 अंश होता है। तो यहाँ पे वही चीज दिखाएंगे स्टूडेंट्स। तो अब यहाँ पे देखिए क्या लिखेंगे, कोण बी सी डी प्लस कोण डी बी सी प्लस कोण बी डी सी बराबर 180 अंश। यहाँ पे रीजन में आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, हमने इसका प्लस इसका प्लस इसका, इन तीनों का योग क्या दिखा दिया, 180 अंश दिखा दिया। ठीक है, देखिए जब भी आपको दिखाना होता है, हमने बी सी डी की बात किया तो हम ऐसे लेंगे कि जैसे देखिए अगर हम सी को दिखा रहे हैं तो सी बीच में होना चाहिए, जैसे यहाँ पे हमने दिखाया। फिर बिंदु बी को दिखा रहे हैं तो यह बीच में होना चाहिए, जैसे यहाँ दिखाया, और डी को दिखा रहे हैं तो बिंदु डी बीच में होना चाहिए। ठीक है, जिस कोण को दिखाते हैं वह बीच में होता है। जैसे देखिए सी को पहले हमने दिखाया तो बी सी डी लिया, फिर बी को दिखाया तो हमने डी बी सी लिया और बी डी सी, अब डी को दिखाया तो हमने बी डी सी लिया। अब देखिए अब हमें इसका मान निकालना है, कोण बी सी डी का मान निकालना है। देखिए प्रश्न में पूछा भी है आपसे, तो इसको वैसे ही लिखेंगे, छोड़ देंगे, बाकी दो का मान रख लेंगे। ठीक है, अब D B C, D B C का मान कितना है, 70 अंश है, तो यहाँ पे रख देंगे 70 अंश और प्लस बी डी सी का मान 30 अंश। देखिए बी डी सी का मान 30 अंश बराबर 180 अंश। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए आपको क्या करना है, यहां से, यहां से कोण बी सी डी बराबर 180 अंश और 70 और 30 ऐड करेंगे तो 100 अंश होगा, इसका पक्षांतर कर देंगे तो यहां से क्या आ गया, 180 में से 100 जाएगा तो यह क्या हो गया, 80 अंश हो गया। यानी आपका कोण बी सी डी बराबर 80 अंश। एक आंसर आपका यहीं पे हो गया स्टूडेंट्स, यह आपका एक आंसर निकल गया। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अब देखिए आगे कैसे हल करेंगे। आगे के लिए क्या करेंगे, यहां से अब आपको एक कंडीशन दिया हुआ है क्वेश्चन में कि यदि ए बी बराबर बी सी है तो क्या करेंगे। अब उसी को लेकर चलेंगे, तो यहां से लिखेंगे यदि, यदि ए बी बराबर बी सी, ए बी बराबर बी सी, ठीक है, जो हमें पता है पहले से। अब देखिए जब पता है इसको हम समीकरण फर्स्ट बना लेंगे। ठीक है, अब देखिए हम लोग बात करेंगे त्रिभुज ए बी सी में। ठीक है, तो यहां पे लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में। अब देखिए त्रिभुज ए बी सी में कोण ए सी बी और कोण बी ए सी, यह दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, क्योंकि बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। ठीक है, तो अब यहां से क्या लिखेंगे, देखिए कोण ए ए सी बी बराबर कोण बी ए सी। ठीक है, यहां से देख लीजिए कोण ए सी बी, ठीक है, और कोण बी ए सी। ठीक है, यह दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, क्योंकि बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तो अब यहां से देखिए ए सी बी का मान हमें क्या प्राप्त होगा स्टूडेंट्स, देखिए बी ए सी ऊपर दिया हुआ है 30 अंश, तो यहाँ पे बी ए सी का मान रख देंगे तो कोण ए सी बी बराबर क्या हो जाएगा, 30 अंश। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए यहां से हम लोग निकालेंगे कोण बी सी डी का मान। ठीक है, कोण बी सी डी का मान निकालेंगे तो अब देखिए क्या हो जाएगा, यहां से, यहां से लिखेंगे कोण बी सी डी बराबर, अब कोण बी सी डी को निकालेंगे तो बी सी डी किन दो कोणों के सम के बराबर है, तो वह बराबर होगा आपका, देखिए अब बी सी डी को लेना है पूरा, तो हम यह देखेंगे कौन से कोण के सम के बराबर है यह, तो यहां से यह बराबर है ए सी बी, ठीक है, प्लस ए सी डी। ठीक है, देख लीजिए बी सी डी इतना को हमें दिखाना है यह किसके बराबर होगा, तो एक तो यह कोण हो जाएगा और एक यह कोण हो जाएगा, तो यहां से यह किसके बराबर हो जाएगा, ए सी बी और ए सी डी, इन दोनों के सम के बराबर होगा। तो यहां से यह दिखाएंगे कोण ए सी बी प्लस कोण ए सी डी। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। ठीक है, अब देखिए आपको क्या करना है। अब आपको बी सी डी का मान आपको पता है, ठीक है, बी सी डी का मान आपको पता है कितना आया, 80 अंश, तो यहां पे उस मान को रख देंगे, तो यहां पे रखेंगे 80 बराबर, अब ए सी बी, ए सी बी 30 अंश आया है तो यहां पे 30 अंश रख देंगे, अब प्लस कोण ए सी डी हमें निकालना है। ठीक है, कोण ए सी डी हमें निकालना। अब पक्षांतर कर देंगे, देखिए इसका पक्षांतर करेंगे तो 80 अंश माइनस क्या हो जाएगा, 30 अंश हो जाएगा, 80 अंश माइनस 30 अंश। तो अब यहां पे देखिए क्या हो जाएगा, कोण ए सी डी कोण ए सी डी बराबर देखिए 80 अंश माइनस 30 अंश, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोण ए सी डी बराबर 50 अंश, ठीक है। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स कि यहाँ तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए जब ए सी डी का मान 50 अंश आया, ए सी डी, ठीक है, ए सी डी का मान 50 अंश आया तो ए सी डी को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए जिस लाइन में बिंदु ए स्थित है उसी लाइन में बिंदु ई भी स्थित है, तो हम ए सी डी को हम यह भी लिख सकते हैं कोण ई सी डी, ठीक है ना। देख लीजिए एक ही लाइन में ए और ई दोनों स्थित हैं तो ए सी डी को हम ई सी डी भी लिख सकते हैं। तो यहां से यह लिख सकते हैं कोण ई सी डी बराबर 50 अंश, और यही स्टूडेंट्स आपका आंसर हो गया, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर 24 है। यदि एक चक्रीय चतुर्भुज के विकर्ण उसके शीर्षों से जाने वाले वृत्त के व्यास हों तो सिद्ध कीजिए कि वह एक आयत है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चित्र को समझते हैं। यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पे ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज दिया हुआ है और उसके विकर्ण क्या है, उसके विकर्ण यहाँ पे बी डी और ए सी उसके विकर्ण है, ठीक है। आपको यह सिद्ध करना है कि यह एक आयत है। अब आयत कब होगा, आयत में क्या होता है, जब आमने सामने की भुजाएं हम बराबर दिखा दें तो हम कह सकते हैं कि यह एक आयत है और प्रत्येक कोण जो है 90 डिग्री हो जाए तो यह एक आयत हो जाएगा। तो अब यहां से इसी चीज को लेकर चलेंगे स्टूडेंट्स। देखिए प्रश्न को कैसे हल करेंगे। अब यहाँ पे देखिए जब इस एसी जो है उसका एक व्यास है, ठीक है, तो यहां से लिखेंगे एसी एक व्यास है, एसी एक व्यास है। देखिए जब एसी व्यास होगा यहाँ पे तो यहां से देखिए क्या हो जाएगा, कोण बी और कोण डी, देखिए यहाँ पे हमने दिखाया भी हुआ है, यह कोण और यह कोण आपस में क्या होगा, बराबर होगा, और यह दोनों क्या हो जाएंगे, 90 अंश हो जाएंगे, क्योंकि अर्धवृत्त के जो कोण होते हैं वह समकोण होते हैं, ठीक है। तो यहां से यही दिखाएंगे, जब यह व्यास है इसलिए कोण बी बराबर कोण डी बराबर 90 अंश। यहाँ पे रीजन में क्या लिख देंगे, क्योंकि अर्धवृत्त के कोण समकोण होते हैं, ठीक है, अर्धवृत्त के कोण समकोण होते हैं, यह यहाँ पे दिखा देंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। अब इसको हम समीकरण फर्स्ट बना लेंगे, ठीक है। अब देखिए इसी प्रकार जब बीडी व्यास होगा तब क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे इसी प्रकार इसी प्रकार BD व्यास है, BD व्यास है। अब देखिए जब BD व्यास होगा तो कोण ए और कोण सी यह दोनों बराबर होंगे और यह 90 अंश हो जाएगा। ठीक है, रीजन वही सेम होगा जो ऊपर हुआ है, क्योंकि अर्धवृत्त के कोण समकोण होते हैं। तो यहां से यही दिखाएंगे कोण ए बराबर कोण सी बराबर 90 अंश। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। यह आपका समीकरण 2 हो गया। अब देखिए, अब यह जब दोनों व्यास हैं तो दोनों व्यास आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो अब यहां पे वही चीज लिखेंगे, अब किसी भी वृत्त के जो व्यास होते हैं वो आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो अब यहां से यही लिखेंगे, अब व्यास AC बराबर BD। ठीक है, अब जब AC बराबर BD हो गया तो अब यहां से देखिए हम यह भी लिख सकते हैं कि जो चाप AC है, चाप AC है चाप BD के बराबर होगा, क्योंकि बराबर जीवाओं के सम्मुख चापें क्या होती है, बराबर होती है। तो अब यहां से हम दिखाएंगे AC, देखिए चाप को ऐसे ऊपर ऐसे कर देंगे तो यह चाप को प्रदर्शित करता है। तो चाप AC बराबर चाप BD, और यहाँ पे रीजन में आप लिख सकते हैं बराबर जीवाओं के सम्मुख चापें बराबर होती हैं। अब देखिए दोनों पक्षों में से स्टूडेंट्स, दोनों पक्षों में से हम डीसी घटा देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं दोनों पक्षों में से डीसी घटाने पे हम डायरेक्ट लिख रहे हैं। देखिए अब यहां से यह क्या हो जाएगा, यहां से देखिए एसी माइनस चाप डीसी, ठीक है, बराबर बीडी माइनस डीसी। ठीक है, अब घटाने पे हमें प्राप्त क्या होगा यह देख लीजिए। यह देखिए एसी और देखिए एसी और एसी में से डीसी माइनस हो गया। देखिए जब यहाँ पे ध्यान से समझ लीजिए, जब यह दो तीन भुजाएं हैं यहाँ पे अगर देखा जाए तो यह भुजा एक यह भुजा एक यह भुजा। अब यह बड़ी भुजा में से एक भुजा माइनस हो गई तो जो बचेगी वही तीसरी भुजा होगी ना। तो यहाँ पे देखिए यह बड़ी भुजा है एसी और एसी में से यह डीसी माइनस हो रहा है तो बचेगा क्या, यही बचेगा। तो अब यहाँ पे हम इसके स्थान पे क्या लिख देंगे, एसी माइनस डीसी के स्थान पे हम क्या लिख देंगे, एडी। ठीक है, चाप एडी बराबर। अब देखिए यहाँ पे बीडी और बीडी में से आपका डीसी माइनस हो रहा है तो क्या बचेगा, बीसी। तो यहाँ पे लिख देंगे चाप बीसी। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अब देखिए आपको क्या करना है। अब यहां पे यहाँ पे जो है देखिए एडी और बीसी यह क्या होंगे, बराबर होंगे, क्योंकि बराबर जीवाओं की सम्मुख जीवाएं बराबर होती हैं। तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं, देखिए एडी बराबर बीसी, यहां से यह लिख सकते हैं कि एडी बराबर बीसी। यहाँ पे रीजन में आप क्या लिख सकते हैं कि बराबर जीवाओं की सम्मुख जीवाएं बराबर होती हैं। ठीक है, अब देखिए इसी प्रकार अब यहाँ पे लिखेंगे इसी प्रकार, इसी, इसी प्रकार, अब देखिए इसी प्रकार जब हम लेकर चलेंगे तो हम यह दिखाएंगे ए बी बराबर डी सी। ठीक है, अब इसी प्रकार जैसे हमने दिखा दिया यहाँ पे ए डी, ए डी बराबर बी सी दिखाया, तो इसी प्रकार ये अभी दिखा सकते हैं ए बी बराबर डी सी। तो यहाँ पे लिखेंगे ए बी बराबर डी सी। ठीक है, अब इसको नेक्स्ट समीकरण बना लेंगे, समीकरण 4। अब देखिए समीकरण 1, ठीक है, 2, हाँ, इसको जो है समीकरण 3 बना लेंगे। समीकरण 1 2 3 4, ठीक है, समीकरण 1 2 3 4 के आधार पे हम यह देख रहे हैं कि यहाँ पे देखिए हम देखते हैं कि जो चतुर्भुज है उसका प्रत्येक कोण क्या हो गया, 90 अंश हो गया। जैसे यहाँ पे हमने दिखाया कोण ए बराबर कोण सी बराबर 90 अंश, कोण बी बराबर कोण डी बराबर 90 अंश, तो प्रत्येक कोण 90 अंश हो गए और सम्मुख भुजाएं बराबर हो गई। तो हम कह सकते हैं कि ए बी सी डी क्या है, एक आयत है। ठीक है, क्योंकि आयत की सम्मुख भुजाएं, ठीक है, आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं और प्रत्येक कोण 90 अंश होता है। तो यह चीज हमने दिखा दिया, तो वही चीज यहाँ पे लिखेंगे स्टूडेंट्स। तो देखिए क्या लिखा है स्टूडेंट्स, समीकरण 1 2 3 व 4 से हम देखते हैं कि चतुर्भुज का प्रत्येक कोण 90 अंश और सम्मुख भुजाएं बराबर हैं, अतः ए बी सी डी क्या है, एक आयत है, और यही आपको प्रूफ करना था। तो यहाँ पे लिख सकते हैं प्रूव्ड। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगले प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर 25 है, यदि एक समलंब की असमांतर भुजाएं बराबर हों तो सिद्ध कीजिए कि वह चक्रीय है। ठीक है, अब यहाँ पे चित्र को समझते हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पे ए बी सी डी एक समलंब चतुर्भुज है जिसमें ए बी समांतर सी डी है। ठीक है, और यहाँ पे, यहाँ पे जो है आपका ए डी और बी सी यह आपस में बराबर है। हमें सिद्ध क्या करना है, हमें यह दिखाना है कि ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है। रचना में हमने क्या किया स्टूडेंट्स, रचना में हमने डीई, डीई के समांतर, ठीक है, यहाँ पे रचना में सीबी के समांतर डीई खींचा। ठीक है, सीबी के समांतर डीई खींचा। ठीक है, तो अब देखिए इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे स्टूडेंट्स।
सबसे पहले लिखेंगे स्टूडेंट्स दिया है। देखिए क्या दिया हुआ है, एक समलंब ए बी सी डी जिसमें ए बी समांतर सी डी और ए डी बराबर बी सी है। यह ए डी है, यह डी है स्टूडेंट्स, ठीक है। सिद्ध करना है कि बिंदु ए बी सी डी चक्रीय है। रचना में हमने क्या किया, डी ई समांतर बी सी सी बी खींचा, ठीक है। अब उपपत्ति में देखिए, अब उपपत्ति में हम दो कंडीशन को लेकर चलेंगे। जब डीई और सीबी समांतर हैं और यहाँ पे आप यह भी देख रहे हैं कि ईबी और डीसी भी समांतर हैं, तो हम कह सकते हैं कि ई बी सी डी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। यहाँ पे लिखेंगे क्योंकि समांतर चतुर्भुज की जो आमने सामने की भुजाएं होती हैं एक दूसरे के क्या होती है, समांतर होती हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या हमने लिखा, लिखेंगे यहाँ पे डीई समांतर सीबी तथा तथा ईबी समांतर डीसी, ईबी समांतर डीसी। तो अब यहां से क्या लिखेंगे, इसलिए ई बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, इसलिए ई बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर समांतर चतुर्भुज है, ठीक है। अब देखिए जब यह एक समांतर चतुर्भुज है, अब यहां से हम क्या लिख सकते हैं, यहां से देखिए, यहां से जो डीई है और सीबी यह आपस में बराबर होंगे, क्योंकि यहां से देखिए डीई और सीबी आपस में बराबर होंगे क्योंकि जो समांतर चतुर्भुज होते हैं उसके सम्मुख कोण क्या होते हैं, आपस में बराबर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वही चीज लिखेंगे स्टूडेंट्स, देखिए डीई बराबर सीबी, ठीक है। जो समांतर चतुर्भुज होते हैं सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, तो यहां से यही चीज लिखेंगे डीई, डीई बराबर सीबी, ठीक है। अब देखिए जब डीई और सीबी बराबर होंगे तो जब दो कोण बराबर होते हैं, दो भुजाएं बराबर होती हैं, तो उसके सम्मुख कोण भी आपस में क्या हो जाते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है। यानी अब देखिए यहां से अब हम क्या लिख सकते हैं, यहां से देखिए कोण डीईबी, कोण डीईबी बराबर हो जाएगा कोण डीसीबी के, ठीक है। जब यह और यह बराबर हुए तो इसके सामने का यह कोण, ठीक है, इस भुजा के, इस भुजा के सामने का यह कोण यानी कोण सी और इस भुजा के सामने का यह कोण यानी कोण ई, यह दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे। रीजन में आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, ठीक है। या जब दो भुजाएं बराबर होती हैं तो उसके सम्मुख कोण आपस में क्या हो जाते हैं, बराबर होते हैं। अब यहां से हम क्या लिखेंगे, देखिए अब अब हम लेकर चलेंगे यहाँ से, देखिए यहाँ से यह लेकर चलेंगे कि AD और BC आपस में बराबर है, ठीक है। तो यहाँ से लिखेंगे AD बराबर BC, AD बराबर BC, यह हमें दिया भी हुआ है। देखिए AD बराबर BC, AD बराबर BC और, और यहाँ पे हमने और क्या देखा कि CB बराबर DE या BC बराबर DE, तो यहाँ पे वह उस, उसी को लिख देंगे फिर BC बराबर DE। देखिए अब AD BC के बराबर और BC DE के बराबर, तो हम यह भी लिख सकते हैं कि यह सभी आपस में बराबर हो जाएंगे, यानी AD BC और DE आपस में बराबर हो जाएंगे। तो यहाँ से यह भी लिख सकते हैं कि AD बराबर DE, तो यहाँ पे लिखेंगे AD बराबर DE। जब यह इसके बराबर और यह जो है इसके बराबर, तो यह और यह यानी AD और DE भी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। अब यहां से हम क्या लिख सकते हैं, जब यह दोनों बराबर हो गए तो हम यह लिख सकते हैं कि कोण, देखिए जब यह दो भुजाएं बराबर हुई तो इसके सम्मुख कोण क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, क्योंकि बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण क्या होते हैं, किसी भी त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण आपस में क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। तो अब देखिए AD, ठीक है, अब AD के सामने का कोण और DE, DE के सामने का कोण आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो अब यहां से देखिए क्या लिखेंगे, अब यहां से लिखेंगे कोण DAE, DAE बराबर कोण DEA, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे AD, तो AD, AD के सामने का कोण आपका देखिए यह हो गया और इसके सामने का कोण यह हो गया, यानी यह कोण और यह कोण आपस में क्या हो गया, बराबर हो गए, ठीक है। इसको हम स्टूडेंट्स क्या कर लेंगे, अब देखिए यहां से, अब देखिए अगर इस बिंदु की बात करें, बिंदु ई पे, तो यह एक स्ट्रेट लाइन है, एक सीधी रेखा है, इस पे जो कोण बनेगा पूरा यहां से यहां तक ऐसे, वह क्या होगा, 180 अंश का होगा। तो वही चीज यहां पे दिखाएंगे स्टूडेंट्स। अब यहां पे लिखेंगे कोण DEA, कोण DEA प्लस कोण DEB, कोण DEB बराबर 180 अंश। रीजन में आप यहां पे लिख सकते हैं रैखिक युग्म कोण, ठीक है, रैखिक युग्म कोण। अब देखिए यहाँ पे DEA, DEE के स्थान पे हम क्या रख सकते हैं, DEA के स्थान पे हम DAE रख सकते हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे या तो यह कर लीजिए, देखिए दोनों इसको जो है समीकरण फर्स्ट बना लीजिए और इसको समीकरण दो। तो अब यहाँ पे देखिए DEA यानी समीकरण दो में हम देख रहे हैं DEA के स्थान पे DAE, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कोण DAE प्लस DEB के स्थान पे क्या है, DCB, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कोण DCB बराबर 180 अंश। यहाँ पे आप लिख सकते हैं समीकरण 1 तथा 2 से। अब देखिए स्टूडेंट्स, अब यहां से DAE, तो DAE देखिए जिस लाइन पे बिंदु E स्थित है उसी लाइन पे B भी स्थित है, तो हम DAE को क्या लिख सकते हैं, कोण DAB लिख सकते हैं। तो यहां से वही चीज लिखेंगे, कोण DAB plus, अब देखिए यहाँ पे DCB, कोण DCB बराबर 180 अंश। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए जो बीच में होता है वही कोण होता है, तो यहाँ पे कोण ए प्लस कोण सी बराबर क्या हो गया, 180 अंश हो गया। तो यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं इसको, कोण ए प्लस कोण सी बराबर 180 अंश। और यहाँ पे कोण ए और कोण सी आप देख रहे हैं कि क्या है, सम्मुख कोण है। तो जब सम्मुख कोण का सम 180 अंश हो जाता है तो हम कह सकते हैं कि यह जो चतुर्भुज है ABCD एक चक्रीय चतुर्भुज हो जाएगा, क्योंकि चक्रीय चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं वह उन दोनों का सम 180 अंश होता है। तो हम यहां से यह लिख सकते हैं, अतः देखिए, अतः अतः ABCD, ABCD एक चक्रीय चतुर्भुज है, एक चक्रीय चतुर्भुज है, एक चक्रीय चतुर्भुज है। और यही आपको प्रूफ करना था स्टूडेंट्स, तो यहां पे लिख देंगे प्रूव्ड। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न, और यह इस प्रश्नावली का अंतिम प्रश्न है स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 26, दो वृत्त दो बिंदुओं बी और सी पर प्रतिच्छेद करते हैं। बी से जाने वाले दो रेखाखंड ABD और PBQ वृत्तों को ए कॉमा डी और पी कॉमा क्यू पर क्रमशः प्रतिच्छेद करते हुए खींचे गए। सिद्ध कीजिए कि कोण ACP और कोण QCD क्या है, बराबर है। इन दोनों कोणों का मान बराबर है, यह हमें सिद्ध करना है। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए चित्र में यहाँ पे दो हमने वृत्त बनाया हुआ है और यहाँ पे जो दोनों वृत्त हैं वह बी और सी पे, यहाँ पे बी और सी पे एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिच्छेदित करते हैं। ठीक है, अब इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे यह देख लीजिए।
तो अब यहाँ से क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ से कोण वन और कोण टू आपस में क्या होगा, बराबर होगा। रीजन में आप लिख सकते हैं कि एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं। तो यहाँ से लिख सकते हैं कोण वन बराबर कोण टू, यहाँ पे ब्रैकेट में रीजन में लिख सकते हैं कई वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चाप बीसी वृत्त सेकंड, ठीक है ना, चाप बीसी वृत्त सेकंड के एक ही वृत्तखंड में कोण थ्री और कोण फोर अंतरित करते हैं, तो यहाँ से कोण थ्री और कोण फोर क्या हो जाएगा, वो अभी आपस में बराबर होगा। यहाँ पे कोण वन बराबर कोण टू, रीजन में आप लिख सकते हैं कई वृत्तखंड के कोण। तो अब यहाँ पे वही चीज लिखेंगे स्टूडेंट्स। तो देखिए क्या लिखा है स्टूडेंट्स, चाप बीसी वृत्त सेकंड के एक वृत्तखंड में कोण थ्री और कोण फोर अंतरित करता है। तो अब यहाँ से लिख सकते हैं इसलिए कोण थ्री बराबर कोण फोर। अब हम लोग बात करेंगे त्रिभुज ए सी डी में, ठीक है, त्रिभुज ए सी डी में। तो अब यहाँ पे लिखेंगे अब त्रिभुज ए सी डी में। अब देखिए जब त्रिभुज ए सी डी में बात करेंगे तो त्रिभुज के तीनों कोणों का जो योग होगा वह क्या होगा, एक सौ अस्सी अंश होगा। यानी कोण ए प्लस कोण सी प्लस कोण डी बराबर एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। यहाँ पे इन तीनों का सम क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी अंश। अब देखिए कोण ए का मान क्या है, वन है, ठीक है, कोण ए का मान वन, तो यहाँ पे रख देंगे कोण वन प्लस, अब देखिए कोण सी, तो हम ए सी डी लिए, तो ए सी डी में जो कोण सी है वह क्या है, क्या क्या आएगा, फाइव और सेवन आएगा, दोनों बिंदु इसी, इसी के अंतर्गत हैं। तो अब कोण सी के स्थान पे क्या रख देंगे, कोण फाइव प्लस कोण, कोण फाइव ए सी डी, नहीं सेवन नहीं, कोण फाइव और सिक्स आ रहे हैं, तो कोण फाइव प्लस कोण सिक्स, ठीक है, प्लस कोण डी, कोण डी क्या है, कोण थ्री, और यह बराबर एक सौ अस्सी अंश। इसको समीकरण फर्स्ट बना लेंगे स्टूडेंट्स। अब हम लोग बात करेंगे त्रिभुज पी सी क्यू में, तो अब यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज पी सी क्यू में। अब देखिए पी सी क्यू में बात करेंगे तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी अंश होगा यहाँ पे भी। तो अब यहाँ पे लिखेंगे कोण पी प्लस कोण सी प्लस कोण क्यू बराबर एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। अब देखिए कोण पी क्या है, कोण पी जो है क्या है, कोण टू है, तो इसके स्थान पे क्या लिख देंगे, कोण टू प्लस कोण सी। अब कोण सी की बात करें तो अब यहाँ पे देखिए हमने कौन सा कोण लिया था, पी सी क्यू, तो पी सी क्यू के अंतर्गत यानी यह लाइन आई है तो कोण फाइव और कोण सेवन आ रहा है, तो अब कोण सी के स्थान पे क्या रख देंगे, कोण फाइव प्लस कोण सेवन, ठीक है, प्लस कोण क्यू, कोण क्यू का मान क्या है, कोण फोर है, तो कोण फोर बराबर 180 अंश। अब इसको समीकरण दो बना लेंगे। अब समीकरण एक और दो से हम देखते हैं कि जब किसी समीकरण का एक भाग बराबर होता है तो समीकरण के दोनों भाग आपस में क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। ठीक है, तो अब यहां से लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से, अब इसके दोनों भाग को बराबर करेंगे तो यहां पे क्या लिखेंगे, देखिए कोण वन प्लस कोण फाइव प्लस कोण सिक्स प्लस कोण थ्री बराबर कोण टू फिर प्लस कोण फाइव प्लस कोण सेवन प्लस कोण फोर। अब यह दोनों बराबर हो गए। अब देखिए, अब अभी ऊपर हमने क्या किया था, यहाँ पे दिखाया था कोण वन बराबर कोण टू और कोण थ्री बराबर कोण फोर, तो उसी चीज का यहाँ पे प्रयोग करेंगे। यहाँ पे कोण वन बराबर कोण टू और कोण थ्री बराबर कोण फोर। यहाँ पे आप अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि ऊपर सिद्ध किया, उसी का प्रयोग इस समीकरण में हम लोग करेंगे स्टूडेंट्स। तो अब देखिए यहां से क्या हो जाएगा, यहाँ पे कोण वन प्लस कोण फाइव प्लस कोण सिक्स प्लस कोण थ्री बराबर, अब इधर देखिए कोण टू के स्थान पे क्या रख सकते हैं, कोण टू के स्थान पे कोण वन रख सकते हैं, तो यहाँ पे कोण वन, ठीक है, फिर कोण फाइव, कोण फाइव प्लस कोण सेवन, कोण सेवन और कोण फोर के स्थान पे क्या रख सकते हैं, कोण थ्री। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए जब पक्षांतर करेंगे तो यह इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो यानी कोण वन कट गया कोण वन से, कोण फाइव कट गया कोण फाइव से, और कोण से कोण थ्री कट गया कोण थ्री से, बचा क्या, कोण सिक्स बराबर कोण सेवन। यहां से क्या बचा, कोण सिक्स बराबर कोण सिक्स बराबर कोण सेवन, यानी कोण सिक्स और कोण सेवन, कोण सिक्स और कोण सेवन बराबर हो गया। कोण सिक्स को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए ए सी पी, तो अब इसके स्थान पे हम क्या लिख सकते हैं कि कोण ए सी पी बराबर हो गया। अब देखिए कोण सेवन को क्या लिख सकते हैं, कोण सेवन को क्यू सी डी, ठीक है, तो इसको लिख सकते हैं बराबर कोण क्यू सी डी, और यही हमें प्रूफ करना था स्टूडेंट्स। देख लीजिए यही हमें प्रूफ करना था। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि ए सी पी, देखिए ए सी पी बराबर क्यू सी डी, और यहाँ पे हमने दिखा दिया कि ए सी पी बराबर क्यू सी डी और यहाँ पे लिख देंगे प्रूव्ड। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स की पूरी बात आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होगी स्टूडेंट्स। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करिए। इसी के साथ ही स्टूडेंट्स इस प्रश्नावली का अंत हुआ। अगली वीडियो में आपसे मिलेंगे एक नए प्रश्नों के साथ, एक नई प्रश्नावली के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।